माराश्वा की नक्सल प्रभावित गर्चे रॉली जिले में देराज हुई एक मुट्भेड में 13 नक्सली मारे गए जाजा जानकारी की माने तो अभी तक 6 नक्सलियों की शब बरामत हुई गर्चे रॉली के डियाईजी संदीप पार्टि ने इसके पुष्टी की अभी भी C-60 कमांडोस और नक्सलियों के बीच रुप-रुप के फाइरिंग चारी एरफोर्स का फाइटर विमान MIG-21 गुरुवार रात पंजाब के मोगा जिले के लंगी आन्या खुर्द गाउं में क्रैश हुआ हाथसे में पाइलिट स्क्वाडरन लीडर अभिनव चौधरी की मौत हुई एरफोर्स ने इस हाथसे की कोट ओफ इनक्वारी का आदेश दिया बाबरी मस्जिद विद्वश मामले में मुस्लिम पक्ष की पैरवी करने वाले जफर्याब जिलानी को गुरुवार को ब्रेन स्ट्रोक हुआ आननफानन में उनको लखनव के मेदानता अस्पताल में भरती कराए गया सीनिय डॉक्टर्स की निगरानी में उनका अलाजचारी देश में कोरोना संक्रमन का ग्राफ नीचे आ रहा है और बीते 24 घंटे में 2,69,000 मरीजों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई जबकि 3,57,000 मरीज ठीक हालांकि महामारी से जान गवाने वालों को आकड़ा फिर से एक बार 4,000 के पार पहुँचा गुरुवार को 4,208 मरीजों ने दम तोड़ा मद्यप्रदेश की शिवराज सरकार ने गुरुवार को बड़ा एलान किया जिन परिवारों में किसी सदर से किम्रत्यू COVID-19 से हुए उन्हें एक लाग रुपे के अनुग्रे राशी दी जाएगी सेम शिवराज ने कहा जो वेक्ति इस दुन्या में नहीं उसकी पूर्ती तो सरकार नहीं कर सकती लेकिन सरकार की कोशिश यहर पीडित परिवार को कुछ ना कुछ राहत मिले इंडिन कांसल फॉर्ड मेडिकल रिसर्च यानि की ICMR ने कहा कोरोना से शुगर की बिमारी भी हो सकती है गुरुवार को स्वास मंतराली के प्रिस कॉंट्रेंस के दौरान ICMR के प्रमुग डॉक्टर बल्राम भारगव ने कहा कोरोना वारिस डायविटीज भी दे सकती है क्योंकि इससे शुगर बढ़ता है कोरोना महामारी के दौरान सामने आया ब्लैक फंगस अपकेंदर के लिए बड़ी चिंता बना केंदर सरकार ने सभी राजियों को खत लिक कर ब्लैक फंगस के लिए अलर्ट किया साथी सभी राजिय सरकारों से इसे महामारी एक्ट के तैट नोटेबल डिसीज घोशित करने को कहा यानि राजियों को ब्लैक फंगस के केस, मौतों, इलाज और दवाओं का हिसाब रखना होगा भारती मैला क्रिकेट टीम इस साल अपना पहला डे नाइट पिंक बॉल टेस्ट खेलेगी ये मैच आस्ट्रेलिया के किलाव पर्थ में 30 सतंबर को खेला जाएगा बीसी सी आई सचिफ जैशान इक उरुवार को सोशल मीडिया पर घोशना की भारती मैला टीम आस्ट्रेलिया के किलाव 15 साल बाद टेस्ट खेलेगी आए दिन पेट्रोल डीजल की कीमते निरंतर बढ़ रही बेट्रोल की कीमत बढ़ने से जहां रूसाना आवागमन वाले लोगों की मुसीबते बढ़ी बेट्रोल की कीमत में 17 माई से 19 पैसे प्रती लीटर तक की बढ़ोतरी देखी गई डीजल के दाम 30 पैसे प्रति लीटर तक बढ़ाएगे इसके साथ दोनों इंधनों की कीमत एतिहासिक इस तर पर जा पहुँची देश कर शेयर बासार कारुबारी सब्ता के पांचे और आखरी दिन मजबूती के साथ खुला इस दोरान सेंसेक्स और निफ्टी दोनों ही हरे निशान पर खुले बॉंबे स्टॉक एक्सचेंज के सूचकांग तीश शेयरो वाला आधारिस समवेदी सूचकांग सेंसेक्स 353.22 आंकि आने की 0.7 एक फीसिती की तेजी के साथ 4918.08 के इस तर पर खुला